और इस बीच बिलाईगर से एक बड़ी खबर मिल रही है बिलाईगर से इस वक्त की बड़ी खबर आप तक पहुँचा दें बिलाईगर से इस वक्त एक बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है फूट पॉजनिंग का शिकार हुए है ग्रामेन फूट पॉईजनिंग का शिकार हुए है ग्रामिन बिलाइगर से बड़ी खबर आपको बता दें जहां ग्रामिन फूट पॉईजनिंग का शिकार हुगए साट से अधिक ग्रामिनों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है साट से ज्यादा ग्रामिनों को अस्पताल में भरती किया गया है जो food poisoning की चपेट में आ गए बिलाईगड से ये बड़ी ख़बर आप तक पहुँचा रहे हैं मरीदों में ज्यादा तर बच्चे और महिलाएं शामिल हैं जो food poisoning का शिकार हो गए हैं तस्वीरे भी आपको दिखाएंगे बिलाईगड से बड़ी ख़बर रानीगड में केवट परिवार के दशगातर कारिकरम में ये शामिल होने के लिए पहुँचे थे रानीगड में केवट परिवार के दशगातर कारिकरम में ये ग्रामिन शामिल होने के लिए पहुँचे जो food poisoning का शिकार हो गए बिलाईगर से ये बड़ी ख़बर आप पता दे जहां food poisoning का शिकार हुए है ग्रामिन महिलाएं और बच्चे ज्यादा तर इसमें शामिल है जो food poisoning की चपेट में आ गए बताया जा रहा है कि 60 से अधिक ग्रामिनों को अस्पताल में इस समय भर्षी किया गया है जनका उपचार जारी है एक दशगातर कारिकरम से लौट रहे थे जिसी दौरान इनकी तब्याद बिगड़ी और अस्पताल में भर्षी करना पड़ा जब डॉक्टरों ने चेक अप किया तो पता चला कि food poisoning के ने चिकायत है तस्वीर है आपके सामने इन मरीजों में ज्यादा तर बच्चे और महिलाय शामिल है मारे सहुगी प्रशान प्रधान इस खबर पर जोड़ चुके है आज जी बताएं किस तरह से ये जो ग्रामिन है ये food poisoning की चपेट में आगए बताया जा रहा है कि कोई दशगातर का कारिकरम जिसमें शामिल होकर लोट रहे थे फिलहाल क्या इस्थिती है मरीजों की फिलहाल मैं आप तो ये बता रहा है क्योंगा सारंगड बिलाइगड बिले के और वहां पर एक केवट परिवार में दशगातर हो रहा था दशगातर में लगभग 500 लोगों ने बोजन के सामिल हुए थे जिसमें दालभात रोती सब्जी के अलावा मीठा होगी था और इन सब का वहां सेवन क्या रोती मीठा इसमें क्या हुआ जब खाना काने के बाद फिर बाद में सब निकले और उसके बाद एक एक करके कहीं कहीं है सब्याद भी गड़ती गई बच्चों की महिलाओं की फिर सब पूरुसों की भी इस सब इस सब इस सब को आनद पाना में भर्ती कराया गया बिलाईगर में और वही मेरिस्ट एक और अमुदाइट के अंदर है धन्सीर इन दोरों जगह पर भर्ती कराया गया लगवक पाट लोग सब मिलाकर ये अज़टा कामने हुई है बिलकुल बहुत शुक्री आपका इस तमाम जानकारी के लिए इस तम आपका इस झाम जापका एक घानकारी के लिए